तो आज हम बात करेंगे कि अगर जो वाइफ है वो बिना वज़े मेंटेनेंस किलेम करती है हजबेंट से यानि कि जो वाइफ है हजबेंट से हरास्मेंट करने के लिए 125 लगाती है वागेरा वागेरा तो ऐसे केस में क्या करनाथ जी है So let's start it, intro So okay, so सबसे पहले मैं आपको बता दू, मैं उन कीसो के बारे में बात कर रहा हूँ जो बिल्कुल फेक होते हैं Okay, मैं किसी के मेंटेनेंस के खिलाफ नहीं हो कि भी आप मेंटेनेंस क्यों ले रहे हो मैं उनके regarding बात कर रहा हूँ जो क्या होता है कि भी husband को harassment करने के लिए maintenance डाल दिया जाता है अब वो क्या-क्या condition होती है आपको मैं reality बता देता हूँ तो दिखो reality यह होती है कि husband अपने घर है wife अपने घर है suppose कोई अनबन होगी कुछ भी होगया wife अपने घर चली गए वाइफ के पास कोई sufficient reason निया भी reason निया कि भी वो घर क्यों गई अरगे इसके पास बस यह की छोटी मोटी लड़ाई होगी आपस में आपकी बीच में आज होगी है चोटा मोटा जो की कोड तक ना पहुंचाओ जब तक वो कोड तक ना पहुंचाओ वो इक तरह से चोटा मोटा है civil case में अगे अब क्या होता है wife अपने घर चली गई husband अपने घर है हो गए अब 125 देना पड़ेगा बगयरा बगयरा पताने क्या क्या अब जो maintenance का लोग है ना वो पता क्या कहता है वो यह कहता है कि अगर wife wife बिना किसी कारण के husband से दूर रह रही है अब बिना किसी कारण यहां पे कोट के नजरों में तो वो बिना किसी कारण है जब तक वो उसके नजरों में बात आना जाए बिना किसी कारण के अपने family में रह रही है फिर अलग अलग रह रही है तो she is not entitled to take maintenance वो maintenance लेने का लेने की हगदार नहीं है अब इसका जो हम पे legal proof है वो यह है section 125 का close 5 पढ़ना इसमें से पढ़ना इसमें साफ लिखा है कि अगर wife के पास कोई cause नहीं है यानि sufficient reason नहीं है या तो कुछ के पास कोई reason हो कि भी मेरे साथ मार पीट होती है वगरा वगरा सारा कुछ तब वो अलग रह रही है तब उसने maintenance क case डाला है तब तो अलग बात है अगर उसके पास कोई reason नहीं है कि भी उसके पास कोई reason नहीं है बस वो है कि अपने family में माईके में और husband अपने घर है तो 7-8 महीने बाद उसने maintenance का case कर दिया तो अब husband के लिए advice यह है कि अगर आपके साथ ऐसी condition होती है तो आपको क्या करना जीए तो आपको एक reply बनवाना जीए जीसे हम return statement भी कहते है civil language में तो आपको एक return statement बनवाना है उसमें section 125 का हवाला देना है कि भी life sorry wife खुद अपनी मर्जी से यानि कि उसके पास कोई reason नहीं है वो फिर भी अलग रह रही है और फिर बेर से maintenance मांग रही है तो इस बेस पे हम हमारा जो maintenance है यानि जो wife maintenance claim कर गए उसको reject किया जाए ओके सो जैसे ही आप यह चीज़ फाइल करोगे वह maintenance reject हो जाएगा अब यहां पर मैं आपको बता दूँ यहां पर मैं fake जो harassment के लिए किया जाता है उसके favor में हूं मैं किसी को यह नहीं बोल रहा कि आप maintenance ना लो या फिर क कुछ भी दो हर किसी की अलग अलग condition होती है ओके तो जैसे अब की condition है वैसे आप अपने आपको समझ लो कि इस वीडियो में उसी के बारे में बताया है ओके साई हो इसके लिए